नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आगामी पीसीएस तथा समीक्षा अधिकारी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए जो टेस्ट सीरीज री एजुकेशन टीम द्वारा शुरू की गई है, उसमें आप लोगों ने आज दूसरा टेस्ट दिया, जिसमें संविधान एवं राज्य व्यवस्था से प्रश्न पूछे गए थे। अब हम उन प्रश्नों का विस्तार पूर्वक व्याख्या करेंगे, जिससे आगामी परीक्षाओं में यदि इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाए तो आपके प्रश्नों के गलत होने की संभावना बहुत कम हो या ना के बराबर हो। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रश्नों को हल करने से पहले हम थोड़ी संविधान एवं राज्य व्यवस्था पर चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि वहाँ से बराबर परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन उन प्रश्नों को हमने इस टेस्ट सीरीज में शामिल नहीं किया है। दोस्तों, सबसे पहले बात आती है संविधान क्या होता है। तो हम आपको बताते हैं संविधान है, संविधान एक प्रकार का क्या है, कानूनी दस्तावेज है। संविधान एक प्रकार का कानूनी दस्तावेज है जिसे संविधान सभा अथवा जनता का समर्थन प्राप्त है। संविधान एक प्रकार का कानूनी दस्तावेज है जिसे संविधान सभा अथवा जनता का समर्थन प्राप्त है। तो राज्य व्यवस्था क्या होती है, क्योंकि संविधान की जब हम किताब उठाते हैं वहाँ पे लिखा होता है संविधान एवं राज्य व्यवस्था, तो संविधान तो एक कानूनी दस्तावेज हो गया, लेकिन राज्य व्यवस्था क्या है? जब राजनीतिक प्रणाली में संविधान का व्यवहारिक प्रयोग किया जाता है तो वही राज्य व्यवस्था कहलाता है। तो इस एक शब्द में कहें तो राजनीतिक प्रणाली में संविधान का व्यवहारिक प्रयोग ही राज्य व्यवस्था है। दूसरे शब्दों में सरकार के तीन अंग होते हैं, ठीक है, जैसे व्यवस्थापिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। इन तीनों अंगों को कितनी शक्ति प्राप्त है और ये इन शक्तियों का प्रयोग किस प्रकार करते हैं तथा इन तीनों अंगों में किस प्रकार का संबंध है, इस प्रकार के सभी व्यवस्थाओं का अध्ययन हम राज्य व्यवस्था के अंतर्गत करते हैं। तो संविधान और राज्य व्यवस्था आप लोग का क्लियर हो गया हो गया होगा। अगर हम वैश्विक स्तर पे देखें तो सबसे पहले संविधान का विकास ब्रिटेन में हुआ, ठीक है। वैश्विक स्तर पर सबसे पहले जो संविधान बना वो ब्रिटेन का संविधान है, इसलिए ब्रिटेन के संविधान को समस्त संविधान की माँ कहा जाता है, ठीक है। इसलिए ब्रिटेन के संविधान को समस्त संविधान की माँ कहा जाता है, लेकिन ब्रिटेन का संविधान लिखित रूप से नहीं है, ठीक है। ये लिखित संविधान नहीं है या वहाँ की परंपराओं, रीति रिवाजों, अभिसमयों पर आधारित है, ठीक है। ब्रिटेन का संविधान क्या लिखित रूप से नहीं है। वैश्विक स्तर पर लिखित संविधान अगर है किसी का सबसे पहले वो अमेरिका का संविधान है, ठीक है। वैश्विक स्तर पर सबसे पहले लिखित संविधान अमेरिका का है, जो विश्व का सबसे छोटा, कठोर और मौलिक संविधान है, जो विश्व का सबसे छोटा, कठोर और मौलिक संविधान है। वहीं अगर हम भारत के संविधान की बात करें तो यह विश्व का सबसे बड़ा संविधान है, ठीक है। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है और ये भी लिखित रूप में, ठीक है, बड़ा संविधान है और लिखित रूप में। कठोरता की बात करें तो भारत के संविधान के विषय में कहा जाता है या ना तो ज़्यादा कठोर है और ना ही ज़्यादा लचीला, मतलब ये कठोर और लचीले के बीच में अच्छा संतुलन है, ठीक है, अच्छा संतुलन। किसी संविधान को कठोर और लचीला इस आधार पर कहा जाता है कि उसके प्रावधानों को किस प्रकार संशोधित किया जा सकता है। जैसे यदि किसी संविधान में अगर हमें संशोधन करना है, अगर साधारण बहुमत से संशोधन हो जाता है तो उसे लचीला कहा जाता है। और यदि संशोधन करने के लिए हमें विशिष्ट बहुमत, जैसे दो बटा तीन वोट की जरूरत हो और राज्यों से भी परमिशन लेना पड़े तो ये क्या हो जाता है, ये कठोर संविधान के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो भारत में क्या है, कुछ प्रावधानों को हम साधारण बहुमत से संशोधित कर देते हैं, कुछ के लिए विशिष्ट की, इसलिए भारत का संविधान ना तो ज़्यादा कठोर है ना तो ज़्यादा लचीला। तो ये बातें हो जाती हैं भारत के संविधान के बारे में, ठीक है। और लोकतंत्र की बात भी कर लेते हैं कि सबसे पहले लोकतंत्र जो आया वो आया कहाँ, अमेरिका में, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र अगर है तो वो है कहाँ का, भारत का। इतनी बातें हो गई, यहाँ से हमने क्वेश्चन नहीं बनाए थे इसलिए आप लोगों से डिस्कस कर लिया। इसके प्रश्न एक दिवसीय परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अब हम लोग सबसे पहले प्रश्नों को देखना शुरू करते हैं कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई थी। भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे के द्वारा प्राप्त हुई थी, ठीक है, अठारह सौ बानवे के द्वारा शक्ति प्राप्त हुई और वह कार्यपालिका में प्रश्न भी, भी अब पूछ सकते थे, ठीक है, प्रश्न पूछने की अनुमति भी अठारह सौ बानवे के द्वारा इनको मिल गई थी, ठीक है। हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया, ठीक है। कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान सत्रह Regulating act 1773 के अंतर्गत किया गया था, ठीक है, Regulating act 1773 के अंक-, के अंतर्गत किया गया था, ठीक है। इसके Regulating एक्ट लाना क्यों पड़ा, इसके विषय में थोड़ी बात कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से प्रश्न भी पूछे जाते हैं। जैसे जब सत्रह सौ सत्तावन की लड़ाई हुई प्लासी की, उसके बाद बक्सर का सत्रह सौ चौंसठ में हुआ, उसके बाद क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल, बिहार, उड़ीसा में व्यापार तो छोड़ दो, वहाँ पे बहुत भयंकर लूटपाट मचाई, ठीक है। लेकिन सत्रह सौ बहत्तर में ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटेन के संसद में गई और बोली कि भारत पे शासन करने के लिए हमें और धन चाहिए। जब ब्रिटेन के संसद को ये पता चला कि कंपनी भारत में भ्रष्टाचार कर रही है तो उसने कहा कि हम धन देने को तैयार हैं, लेकिन शर्तों पर, ठीक है, आपको वहाँ पे जो कुछ हो रहा है, घटित हो रहा है, उसकी जानकारी ब्रिटिश संसद को देनी होगी। तो उसको लागू करने के लिए ब्रिटेन ने सबसे पहले Regulating act 1773 पास किया और इसी 1773 Regulating act के आधार पर 1774 में कोलकाता में प्रथम उच्चतम न्यायालय की स्थापना हुई। कोलकाता में प्रथम उच्चतम न्यायालय की स्थापना हुई और 1773 के Regulating act के द्वारा बंगाल का जो गवर्नर था उसे बंगाल का गवर्नर जनरल घोषित कर दिया गया, ठीक है। बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल घोषित कर दिया गया। अब उसके अधीन मद्रास और बॉम्बे के गवर्नर को इसके अधीन कर दिया गया। वारेन हेस्टिंग बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल बने, ठीक है। वारेन हेस्टिंग, एक मिनट नोटिफिकेशन बंद कर देता हूँ। तो वारेन हेस्टिंग बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल बने, ठीक है। और इस, इसी अधिनियम में जो कलकत्ता में जो उच्चतम न्यायालय बना था, कलकत्ता में जो उच्चतम न्यायालय बना था उसमें चार न्यायाधीश थे, ठीक है। उसमें जो मुख्य न्यायाधीश न्यायाधीश थे वो थे एलिजा एम्पे, उनके साथ तीन अन्य न्यायाधीश थे। एक का नाम था लिमेस्टर, दूसरे जॉन हाइड और रॉबर्ट चैम्बर, ठीक है। इसी के साथ आप ये सब भी याद रखिए क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। और ब्रिटिश संसद ने कहा कि अब आप जो जो कंपनी के कर्मचारी हैं वे निजी व्यापार नहीं कर सकते, ना तो भारतीयों से उपहार और रिश्वत ले सकते हैं। ये सब बातें Regulating act 1773 में कही गई थी, ठीक है। और एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर भी बनाया गया, ठीक है। इसी के तहत एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर की स्थापना की गई और ये कहा गया कि नागरिक, सैन्य और राजस्व मामले की जानकारी अब कंपनी को सरकार को देना जरूरी है, अनिवार्य है, ठीक है। इतनी बातें Regulating act 1773 में कही गई थी और इन सबसे प्रश्न आता है, इसलिए आप ध्यान से इस पूरे क्वेश्चन को सुनते रहिए क्योंकि जब आप ये पूरा वीडियो देखेंगे तो यह टेस्ट सीरीज आपके लिए क्रैश कोर्स में तब्दील हो जाएगा, ठीक है। क्रैश कोर्स में कुछ ज़्यादा नहीं होता, बस इसी प्रकार पढ़ाया जाता है, कम समय में आपकी पूरी रिवीजन हो जाए। और पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी की अगर हम बात करें तो इसमें क्या कर दिया गया, इसमें कंपनी पर और ज़्यादा अंकुश लगा दिया गया, ठीक है, अंकुश लगा दिया गया। अब कोर्ट ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल भी बना दिया गया, ठीक है। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो था वो व्यापारिक कार्यों को ध्यान देता था, ठीक है। व्यापारिक कार्यों को पे नज़र रखने के लिए कोर्ट ऑफ डायरेक्टर बना दिया गया और राजनीतिक मामलों को देखने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल की व्यवस्था कर दी गई, ठीक है। और चार्टर के 1813 की बात करें अगर हम, चार्टर एक्ट 1813 की अगर हम बात करें तो इस अधिनियम में कहा गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो भारत पर एकाधिकार था व्यापार करने का, उसको ख़त्म कर दिया जाता है। अब केवल चीन और चाइना पर एकाधिकार भारत ईस्ट इंडिया कंपनी का रहेगा, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा जो एकाधिकार था ईस्ट इंडिया कंपनी का समाप्त कर दिया गया। अब वो क्या कर सकता था, केवल चाय और चाइना का व्यापार एकाधिकार के रूप में कर सक, सकता था, ठीक है। और इसके माध्यम से शिक्षा पर 1813 के माध्यम से शिक्षा पर एक लाख रुपया वार्षिक खर्च करने की बात की गई, ठीक है। शिक्षा, भारतीय लोगों की शिक्षा के लिए एक लाख रुपया वार्षिक खर्च करने का प्रावधान किया गया। और 1813 ईस्वी से ही भारत में ईसाई मिशनरियों को भारत में आने के लिए छूट दे दी गई। और सबसे मजे की बात यह है कि ईसाई मिशनरियों के रहने, खाने, ठहरने का जो खर्चा था वो भारत के राजस्व पर डाल दिया गया। तो ये इतनी बातें थी 1773 Regulating act, 1784, 1813, 1833। यहाँ पर हमने तीनों चारों जो चार्टर एक्ट थे उसके बारे में आपको समझा दिया। अब अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम के अंतर्गत भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई? भारत में जो संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी वो भारत शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत की, की गई थी, ठीक है। भारत शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत 1937 में की गई थी, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। जो 1773 के अंतर्गत 1774 में किया गया था कलकत्ता में, वो उच्चतम न्यायालय था, ठीक है। ये क्या है? ये संघीय न्यायालय है जो 1937 में बना था, 1935 के अधिनियम के तहत। और 1935 के अधिनियम के तहत बर्मा भारत से अलग हुआ था, ठीक है। ये सब भी आप जानते रहिए। अगले प्रश्न पे हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि 1919 के भारत शासन अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख विशेषता नहीं है, ठीक है। प्रमुख विशेषता नहीं है। प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैध शासन की व्यवस्था। देखिए 1919 में क्या किया गया, प्रांतों में द्वैध शासन की व्यवस्था कर दी गई। ये बात बिल्कुल सही है, प्रांतों में द्वैध शासन की व्यवस्था कर दी गई। मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था। मुसलमानों के लिए अगर पृथक निर्वाचन मंडल की बात करें तो ये 1919 में ना होकर 1909 में, 1909 में इसकी व्यवस्था की कर दी गई थी, ठीक। 1909 में इसकी व्यवस्था कर दी गई थी। इसी को मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जिसको जाना है, 1909 वाले को किसको नाम से जाना था? मार्ले मिंटो सुधार। और 1919 वाला क्या था? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। इसमें मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की गई कि मुस्लिम कैंडिडेट का चुनाव मुस्लिम मतदाता ही करेंगे, ठीक है।
और केंद्र द्वारा प्रांतों की विधानीय शक्ति का हस्तांतरण, ये भी क्या सही है, ठीक है। इसमें गलत क्या है? गलत ये है मुसलमानों के लिए पृथक सामुदायिक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था ये 1909 में किया गया था, ना कि 1919 में, ठीक है। हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया था? केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया था? ये उन्नीस भारत शासन अधिनियम 1935, ठीक है। 1919 के अंतर्गत राज्यों में, ठीक है, द्वैध शासन की स्थापना की गई थी, ठीक है, द्वैध शासन की। और 1935 में क्या राज्य से खत्म कर दिया गया, इसे हटा दिया गया। 1935 में केंद्र में इसकी स्थापना कर दी गई, ठीक। और भारत शासन अधिनियम 1909 जिसे मार्ले मिंटो सुधार कहते हैं, इसके अंतर्गत क्या हुआ? इसके अंतर्गत मुसलमानों को पृथक निर्वाचन की व्यवस्था की गई। और जब 1919 आया तो 1919 में ये सांप्रदायिक निर्वाचन की व्यवस्था थी, ये सिख, ईसाई, आंग्ल भारतीय और यूरोपियों को, इतने लोगों को और भी बढ़ा दिया गया। और 1935 में क्या हुआ, इसको मुसलमान, सिख, ईसाई, आंग्ल भारतीय, यूरोपियों को तो 1919 तक देने की व्यवस्था हो गई थी, और 1935 में बढ़ा के दलित, महिला और मजदूर को भी सांप्रदायिक निर्वाचन में जोड़ दिया गया, ठीक है। दलित, दलित, महिला और मजदूर को 1935 के तहत जोड़ा गया, ठीक है। भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की बात करते हैं तो ये जो था ये MOUNTBATTEN YOJANA के आधार पर 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ये अधिनियम आया, ठीक है। भारत स्वतंत्रता अधिनियम 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को मॉन्टेग्यू MOUNTBATTEN YOJANA के आधार पर आया। इसके अंतर्गत ये कहा गया कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को दो डोमिनियन स्टेट भारत और पाकिस्तान में बांट दिया जाएगा। और अब भारत पे जो ब्रिटेन के जो शासन था, जो कानून थे, अब ब्रिटेन के कानून भारत पर लागू नहीं होंगे या पाकिस्तान पर लागू नहीं होंगे। जो कुछ जब तक ये दोनों राज्य, जो दोनों डोमिनियन स्टेट बने हैं, इनका अपना कानून नहीं बन जाता, तब तक 1935 में जो भारत शासन अधिनियम 1935 है उसी के आधार पर यहाँ पे शासन होगा, ठीक है। जब तक भारत और पाकिस्तान अपना कानून नहीं बना लेते। ये था भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की बात। ये कब पार आया था? ये 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को आया था, ठीक है। हम अगले प्रश्न को देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय विधान पालिका प्रथम बार द्विसदना द्विसदनीय बनाई गई। विधान पालिका द्विसदनीय कब बनाई गई? ये उन्नीस सौ उन्नीस में बनाई गई, ठीक है।
ये कब बनाई गई? 1919 में। 1919 में इसको दो भागों में विभाजित कर दिया, एक था विधानसभा, दूसरा क्या था? विधान परिषद। विधानसभा को निम्न सदन कहा गया और विधान परिषद को उच्च सदन। ये कब बांटा गया? 1919 में, ठीक है। 1919 का जो सुधार था उसे क्या कहा जाता है? मांटेगू चेम्सफोर्ड, जिसमें सांप्रदायिकता को और भी ज़्यादा बढ़ाया गया, ठीक है। उसको सिख, ईसाई, आंग्ल भारतीय और यूरोपियों तक भी बढ़ा दिया गया, ठीक। और 1909 वाला था उसमें मुस्लिमों को क्या किया गया था? सांप्रदायिक निर्वाचन दिया गया था। मार्ले उस समय कौन थे? अगर हम मार्ले की बात करें, मार्ले थे भारत सचिव और मिंटो थे वायसराय, ठीक है। मिंटो कौन थे? वायसराय थे और मार्ले कौन थे? राज्य भारत सचिव। और मांटेगू चेम्सफोर्ड में क्या था? मांटेगू भारत सचिव थे और चेम्सफोर्ड कौन थे? वायसराय थे, ठीक है। ये बात हो गई। अगला प्रश्न हमारा है, राष्ट्रपति के अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेषित है। ये भारत सरकार अधिनियम 1935, इसी अधिनियम के तहत राष्ट्रपति क्या कर सकता है? अध्यादेश जारी कर सकता है, ठीक है। यहीं से ये लिया गया है, ठीक है। और बाकी 1909, 1919 की बात हम लोग कर चुके हैं। 1947 की बात हमने किया कि ये भारत स्वतंत्रता अधिनियम मांटेगू योजना के आधार पर आया। ये 18 जुलाई 1947 को आया और यह कहा गया कि 15 अगस्त 1947 को भारत को दो डोमिनियन स्टेट भारत और पाकिस्तान में विभाजित कर दिया जाएगा और ब्रिटेन के जितने कानून हैं इन पर लागू नहीं होंगे और जब तक ये अपना कानून नहीं बना लेंगे तब तक भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत इन, इन पर ये अपना कार्य करेंगे, ठीक है। ये थी बात भारत सरकार अधिनियम 1947 की, ठीक है। अगले प्रश्न में हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्न में से भारत सरकार अधिनियम 1935 की मुख्य विशेषताओं में नहीं थी, ठीक है। पहला है कि इस अधिनियम में अखिल भारतीय महासंघ का प्रावधान था, ये बात सही है, ठीक है। अखिल भारतीय महासंघ का प्रावधान था, ठीक, ये सही है। अवशिष्ट विषय प्रांतीय विधायकों को आवंटित किए गए, ये बात गलत है, ठीक है। ना तो प्रांतों को दिया गया था, ठीक है, ना तो केंद्र को दिया गया था, ठीक है। अवशिष्ट शक्तियां प्रांत ना तो प्रांतों को दिया गया था ना तो केंद्र को दिया गया था। यह प्रांतीय स्वायत्तता का सूत्रपात सूत्रपात का संकेत था, हाँ ये बात सही है, क्योंकि प्रांतों में जो द्वैत शासन था उसको खत्म कर दिया गया था। इसमें इन इसने प्रांतीय स्तर पर द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर केंद्र में लागू किया था। ये दोनों ऑप्शन एक ही जैसे हैं कि प्रांत में द्वैत शासन खत्म कर दिया गया और केंद्र में लागू कर दिया गया। इसमें ये तीनों सही हैं, जो गलत है वो हमारा ऑप्शन बी है, ठीक है।
हम अगले प्रश्न को देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसको दी गई? देखिए उसमें वहां पे अवशिष्ट शक्तियों के बारे में गलत था कि प्रांतीय विधानमंडल को दिया गया था, ये गलत है। तो दिया किसको दे गया? तो गवर्नर जनरल को दिया गया। किसको दिया गया? गवर्नर जनरल को दिया गया। इसलिए मैंने पहले वाले क्वेश्चन में नहीं बताया था। तो इसमें क्या था, ना तो संघीय विधानपालिका को दिया गया, ना तो प्रांतीय विधानमंडल को दिया गया, ना तो प्रांतीय गवर्नर को। अवशिष्ट शक्ति अगर दिया गया तो किसको दिया गया? गवर्नर जनरल को। ठीक है, आप ये सब ध्यान से सुनते रहिए और जो चीज़ें आपको नहीं लगे आप कॉपी में नोट कर लीजिए, क्योंकि जितनी बातें मैं बता रहा हूँ उन सबसे बार बार प्रश्न पूछे गए हैं। आप किसी भी परीक्षा पेपर को उठाएंगे यहाँ से प्रश्न आपको जरूर मिलेंगे। तो आप इस वीडियो को एक बार देखें, दो बार देखें, तीन बार देखें, जब तक आपको सही से क्लियर ना हो जाए। और अगर आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों में आप इसे शेयर कीजिए, क्योंकि आप जितना शेयर करेंगे उतनी ज़्यादा हमें ऊर्जा मिलेगी और हम और अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए बना पाएंगे। चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, यदि आप टेस्ट देना चाहते हैं तो प्रतिदिन शाम चार बजे हमारे टेलीग्राम चैनल ReEducation IAS academy पर आपका टेस्ट होता है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट उससे जुड़ सकते हैं, या तो टेली अपने टेलीग्राम एप्लीकेशन पे जाइए, वहां पे ReEducation IAS academy आप लिखिए, आपको एक ग्रुप दिखाई पड़ेगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए और आप अपना टेस्ट दीजिए। ठीक है, प्रतिदिन शाम चार बजे वहाँ पे टेस्ट होता है। अगले प्रश्न पे अगर हम बढ़ते हैं तो हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित अधिनियम में से किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ? ये तो चर्चा कर चुके हैं कि भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत बर्मा क्या हुआ, भारत से अलग हो गया था। 1935 के तहत बर्मा भारत से अलग हो गया था। अगर 1935 की और बात करें तो 1935 के अंतर्गत रिजर्व बैंक की स्थापना की बात हुई, संघीय न्यायालय की स्थापना की बात हुई जो उन्नीस सौ सैंतीस में बना था, संघीय लोक सेवा आयोग के गठन के का प्रावधान हुआ। ठीक है, ये सब 1935 के अधिनियम के तहत हुआ। ठीक है, प्रांतों से द्वैध शासन खत्म कर दिया गया, केंद्र में द्वैध शासन की स्थापना कर दी गई। ठीक है, ये सब हुआ। और अगर और बात करें कि 1935 के बारे में तो यह व्यापक अधिनियम था, बहुत बड़ा अधिनियम था। इसमें 321 धारा, धाराएं और 10 अनुसूचियां थी। ठीक है, इसमें अगर धाराओं की बात करें तो 1935 वाले में इसमें 321 धाराएं थी और 10 अनुसूचियां थी। ठीक है, ये बहुत इसीलिए कहा जाता है कि भारतीय संविधान पे अगर सबसे ज़्यादा प्रभाव किसी का है तो भारत शासन अधिनियम 1935 का, क्योंकि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे 10 अनुसूचियां और 321 धाराएं हैं और इनमें से लगभग धाराएं हमारे संविधान में जोड़ी गई हैं। ठीक है, तो 1935 के बारे में बस इतना बहुत है जानने के लिए। हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं।
हमारा अगला प्रश्न है कि भारत में उपनिवेशी शासन के संदर्भ में अठारह सौ तिरासी में इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था। जो इल्बर्ट बिल आया था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, उसका क्या उद्देश्य था? ठीक है, कभी-कभी पूछा जाता है इल्बर्ट बिल कब आया था, तो आप याद रखिएगा अठारह सौ तिरासी में आया था, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने खुद डिजाइन किए हैं, इसलिए मैंने जो क्वेश्चन बार बार मान लो कभी पूछा गया इल्बर्ट बिल कब आया था, तो मैंने इसको इसी में डाल दिया, ठीक है, प्रश्न में डाल दिया, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं क्यों एक प्रश्न बनाऊँ, ठीक है। तो अगर इसको देखें तो जहाँ इसमें पहला ऑप्शन है, जहाँ तक अदालतों के दंडिक अधिकारिता का संबंध था, भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रोकना, ठीक है। मतलब जहाँ पर अब इस बिल के आधार पर यह हो गया था कि जो भारत के जो न्यायाधीश थे वो भी, जो भारतीय न्यायाधीश थे वो भी अंग्रेजों को दंड दे सकते थे। इस पर बहुत विवाद हुआ, इतिहास जब आप पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे, लेकिन हमें उससे कुछ लेना देना नहीं संविधान में। बस ये है कि यहाँ तक अदालती के दंडिक अधिकार तक क्षमता, वहाँ पे भारतीय यूरोपों को बराबर पे रोकना, यही उसका मेन उद्देश्य था। तो पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या, मतलब ये कहने का मतलब ये कि जो संविधान सभा बना था उसमें जो सदस्य चुने गए थे, एक सदस्य के लिए कितनी जनसंख्या की जरूरत थी, तो इसके लिए आपका सही उत्तर है दस लाख व्यक्ति। दस लाख व्यक्ति पे एक सदस्य चुने जाते थे, ठीक है। इसी के साथ अगले प्रश्न पे हम बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि भारतीय SANVIDHAN SABHA ka gathan किया गया। भारतीय SANVIDHAN SABHA ka gathan किया गया कब, कि इसके द्वारा? कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत, ठीक है। कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत भारतीय SANVIDHAN SABHA का गठन किया गया। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के बारे में हमने दो बार पढ़ चुके हैं, ठीक है। क्रिप्स योजना इससे पहले आई थी जो कि फेल हो गई थी। भारत सरकार अधिनियम 1935 के बारे में हमने कई बार चर्चा कर ली है, तो इन सब पे चर्चा करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो भारतीय SANVIDHAN SABHA का गठन कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत की गई थी। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। इन निम्न व्यक्तियों में से निम्न होना चाहिए था, कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? कैबिनेट मिशन का सदस्य कौन नहीं था? तो इन चारों में से पेंथिक लॉरेंस, स्टेफर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर, ये तीनों थे, विलियम वुड नहीं थे, ठीक है। विलियम वुड इसके सदस्य नहीं थे। अगले प्रश्न को देखते हैं कि 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति थे, ठीक है। तो कार्यपालिका परिषद के जो सभापति थे, वो तो, तो वायसराय थे, ठीक है, अपने आप वही थे। और उप सभापति की अगर बात करें तो कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे, क्योंकि उसके बाद जवाहरलाल नेहरू की बड़े नेताओं में बात नाम, नाम आता था, ठीक है। तो ये हो गया। तो अगले प्रश्न पे अगर हम बढ़ते हैं तो हमारा अगला प्रश्न है, बेवल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होनी चाहिए। कथन है एक, बेवल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होनी चाहिए, कथन ये। उसका कारण ये बता रहे हैं कि बेवल का विचार था कि ऐसी व्यवस्था में भारत का बंटवारा बच जाता, ऐसी उनकी कोई मंशा नहीं थी भारत का बंटवारा ना हो। ये ऑप्शन गलत है, क्योंकि भारत का बंटवारा हो, लोग लड़े मरे कटे, इसीलिए तो उन्होंने सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था शुरू की थी। पहले उन्होंने मुस्लिम को दिया, उन्नीस सौ उन्नीस में उन्होंने सिख, ईसाई और आंग्ल भारतीय यूरोपियों को दे दिया, उन्नीस सौ पैंतीस में उन्होंने क्या किया, दलित महिला और मजदूरों को दे दिया। तो ये करने का मतलब क्या था, भारत को कई खंडों में विभाजित कर देना। तो बंटवारे से इनका कोई पहला उनका ऑप्शन इसका सही है। तो इसका हो जाएगा कथन कारण दोनों से गलत, कथन और कारण दोनों सही हैं, नहीं गलत, कथन सही कारण गलत, ये तीसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को अगर हम देखें तो हमारा अगला प्रश्न है, संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था? तो संविधान सभा के जो सदस्य थे, पहली बात है कि दस लाख जनसंख्या पे एक सदस्य चुने गए थे, और ये सदस्य जो चुने गए थे वो अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए थे। क्यों? क्योंकि विभिन्न प्रांतों की विधानसभा सदस्यों द्वारा, अर्थात मतलब सदस्यों द्वारा चुने गए थे, और सदस्यों का चुनाव तो जनता ने किया था। विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं के जो सदस्य थे उनका चुनाव तो जनता ने किया था, लेकिन जब जो हमारा संविधान सभा के सदस्यों की बात हुई तो इन्हीं सदस्यों ने क्या किया, संविधान सभा के सदस्यों को चुना। तो ये क्या हो गया, अप्रत्यक्ष निर्वाचन हो गया, ठीक है। प्रत्यक्ष जनता द्वारा ना होके क्या हो गया, अप्रत्यक्ष निर्वाचन। जनता ने किसी को चुना, जैसे अभी हम लोग के यहाँ जल्दी हुआ जिला पंचायत का चुनाव, वहाँ पे सभी जिला पंचायत सदस्यों का चुनाव किसने किया, जिले की जनता ने। अब जिला पंचायत सदस्य अपने अध्यक्ष का चुनाव करें, उसके लिए वोटिंग कर रहे हैं, तो अध्यक्ष का चुनाव कैसे हो गया, अप्रत्यक्ष रूप से हो गया, हुआ जनता के द्वारा ही, लेकिन जनता ने सदस्य चुना, सदस्य ने अध्यक्ष चुन लिया, ठीक है, ये काम हो गया। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा अर्थात अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा निर्वाचित किया गया। अगला प्रश्न हमारा है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता की अगर बात करें तो सच्चिदानंद, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने इसकी अध्यक्षता की थी।
9 दिसंबर 1946 को, ठीक है। उसके बाद 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे, ठीक है। अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 11 को चुने गए। 13 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आ, क्या नाम है उद्देश्य प्रस्ताव लाया था, ये सब हो गया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में बात करिए, प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। तो जो पहले अध्यक्ष थे वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, इन्हें प्रोटेम के आधार पर चुना गया था। दूसरी बात है, दूसरा प्रश्न हमारा है कि भारत के संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। कब पारित किया गया कि भारत को संविधान मतलब दिया जाएगा, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को यह कहा गया कि भारत को एक संविधान दिया जाएगा। 9 दिसंबर 1946 को क्या हुआ, पहली अध्यक्ष पहली बैठक हुई। 9 दिसंबर 1946 को क्या हुआ, संविधान सभा की पहली बैठक हुई जिसमें सच्चिदानंद सिन्हा को अध्यक्ष चुना गया। 11 दिसंबर को क्या हुआ कि इसी दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। 13 दिसंबर को उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया और 22 जनवरी को क्या हुआ, वो उद्देश्य प्रस्ताव पारित हो गया, ठीक है। 22 जनवरी को क्या हुआ, वह उद्देश्य प्रस्ताव पारित हो गया। अगले प्रश्न को देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को बनाने हेतु भारतीय संविधान सभा में कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो इसमें कुल 12 अधिवेशन हुए थे, ठीक है। इसमें कुल कितने अधिवेशन हुए थे? 12 अधिवेशन हुए थे। अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र, संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये भी सही है। झंडा समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये तीनों तीनों ऑप्शन क्या है, सही है। अगर जो सही नहीं है वह है मौलिक अधि, अधिकार उप समिति, ठीक है। मौलिक अधिकार उप समिति ये सही नहीं है। इसका सही उत्तर है जे बी कृपलानी, ठीक है। इसका सही उत्तर क्या है, जे बी कृपलानी, ठीक है, ठीक, जे बी कृपलानी इसका सही उत्तर है। और बाकी तीनों नियम, संचालन, झंडा, ये तीनों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, ठीक है। अगले प्रश्न को देखते हैं कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सही सुमेलित नहीं है। संघ शक्ति समिति नेहरू, इसके सही उत्तर है। संघ संविधान, इसके भी नेहरू हैं, ये भी सही है। राज्य वार्ता समिति, इसके भी नेहरू हैं, ये भी सही है। अल्पसंख्यक उप समिति, इसके सरदार वल्लभ भाई पटेल ना होके इसके कौन हैं, इसके हैं एच सी मुखर्जी, ठीक है। इसके कौन है, एच सी मुखर्जी, ठीक है। अभी इस पे उंगली से लिखने में बनता नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा लिख नहीं रहा हूँ, लेकिन जैसे व्यवस्था हो जाएगी पैड के तो फिर अच्छे से आराम से हम लोग लिख पाएंगे, ठीक है। तो अल्पसंख्यक उप समिति के कौन है? एच सी मुखर्जी, ठीक है। अगले प्रश्न पे हम लोग बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक संबंधी परामर्श समिति और प्रांतीय संविधान समिति, कह रहा है कि मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक संबंधी परामर्श समिति और प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन है? ये हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। ये इसके कौन है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगर बात करें बी आर अंबेडकर की, ये किसके अध्यक्ष थे? प्रारूप समिति के, ठीक है। प्रारूप समिति के कौन थे? डॉक्टर राज, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति। जे बी कृपलानी की बात करें तभी पहले बात किया मौलिक अधिकार उप समिति, जे बी कृपलानी मौलिक अधिकार उप समिति। और एच सी मुखर्जी की बात करें तो ये अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष थे, ठीक है। हम अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के निर्माण में निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन था? संवैधानिक सलाहकार कौन थे? बी एन राव थे, ठीक है। संवैधानिक सलाहकार कौन थे? बी एन राव थे। हमारा अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत किया गया? ठीक है, इसको अंगीकृत किया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। संविधान सभा द्वारा इसको अंगीकृत किया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इस दिन संविधान सभा की कुल इस दिन ग्यारहवीं बैठक हुई थी, ठीक है। ग्यारहवीं बैठक में ग्यारहवीं बैठक में क्या हुआ था? संविधान को अंगीकृत किया गया था। और 24 जनवरी 1950 को बारहवीं बैठक हुई। इसी दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को क्या हुआ? राष्ट्रपति चुना गया था, ठीक है। और 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ? हमारा संविधान पूर्ण रूप से लागू हो गया था। और 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या हुआ? तो हम जो हमारा राष्ट्रध्वज है उसको स्वीकार किया गया था। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा राष्ट्रध्वज स्वीकार किया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या नाम है हमारा जो संविधान है उसको अंगीकृत किया गया। 24 जनवरी 1950 को बारहवीं बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रपति चुना गया और 26 जनवरी 1950 को संविधान पूर्ण रूप से लागू हो गया, ठीक है। हम अगले प्रश्न की बात करते हैं कि संविधान सभा के वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी। ये की थी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने, ठीक है। इन्होंने कहा था 15 वर्ष के लिए स्थगित कर दिया जाए, ठीक है, 15 वर्ष के लिए स्थगित कर दिया जाए। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनीतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए? यह सुझाव था हमारे महात्मा गांधी का। उन्होंने क्या था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को क्या कर देना चाहिए, भंग कर देना चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न हम देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि अपनी राष्ट्रवादी प्रतिक्रिया में भारतीय संविधान के निर्माताओं ने अल्पसंख्यकों के हितों तथा भावनाओं के महत्व को कम करके आंका। यह कथन किसका है? ठीक है, यह कथन किसका है? तो अगर कम करने आकर आंकने आंकने की बात होगी तो ये भारतीय तो जैसे कहेंगे नहीं। ठीक है, ये कथन किसका हो सकता है? ये था आइवर जेनिक्स का। ठीक है, ये कथन किसका था? आइवर जेनिक्स का, कि अल्पसंख्यक के हितों को कम करके आंका गया है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है, किसने कहा था कि संविधान सभा का कांग्रेस, संविधान सभा यहाँ का नहीं होना चाहिए, यहाँ पे जो का लिखा है गलत है, संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था। ठीक है, ये किसने क्या था, कहा था? ये ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा था। ठीक है, ये कहा था किसने? ग्रेनविल ऑस्टिन ने। ठीक है, अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं हम। भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थे? ठीक है, भारतीय संविधान सभा में कुल पंद्रह महिला सदस्य थी। ठीक है, भारतीय संविधान सभा में कुल पंद्रह महिला सदस्य थी। बारह अधिवेशन हुए थे, दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन लगे थे संविधान को निर्माण में। ठीक है, एक लाइन से फिर से बोल देता हूँ कि भारतीय संविधान के निर्माण में कुल दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगे, चौंसठ लाख रुपए खर्च हुए, कुल बारह अधिवेशन हुए, कुल पंद्रह महिला सदस्यों ने इसमें भाग लिया था। ठीक है, कुल पंद्रह महिला सदस्यों ने इसमें भाग लिया था। और जब चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास की जो अंतिम बैठक हुई उस समय कुल मिला के दो सौ चौरासी सदस्य वहाँ पे उपस्थित थे। ठीक है, दो सौ चौरासी सदस्य उपस्थित थे। इस प्रकार आ, आपका जो ये टेस्ट हुआ संविधान एवं राज्य व्यवस्था का, उसके सभी जो पच्चीस तीस प्रश्न थे उसको हमने पूरी व्याख्या के साथ सॉल्व किया। पैंतीस मिनट का वीडियो बन चुका है। तो आप इस वीडियो को देखिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए। छोटा सा चैनल है, आप लोगों के प्यार से ये बड़ा होगा। और दूसरों लोग को भी जोड़िए। और अगर खुद चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसी के साथ हम विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।